अभी देख रहे होंगे जहकास भारत और बिहार सरकार के दोरा मानब स्रिंखला 19 तारीक को जो किया जा रहा है उसको लेकर पटना के डियम कुमार रभी यहाँ पर मुआयना करने के लिए आये हैं और देख सकते हैं तमाम अधिकारी पुलिस विभाग के और प्रसास्निक वि दिन 19 तारीक को हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर क्या होगा और नहीं होगा और कुमार रभी ने यहाँ पर प्रेस कॉन्फरेंस के जरिये भी बताने का कुछ प्रयास किया है वह अभी हम सुनाते हैं यह पूरे राजी में मानव स्रिंकला 19 जनवरी 2020 को बनाई जानी है जिसका मुख्य थीम जल जीवन हरियाली है और उसके लिए जिला प्रिशासन के दोरा यहाँ तयारी की जा रही है पुर्व में भी 21 जनवरी 2017 और 21 जनवरी 2018 को यहाँ पर मानव स्रिंकला बनाई गई थी पटना के विविन छेत्रों में होते हुए राजी के दूसरे छोड तक पहुंचेगी यहाँ जो चार बड़े गेट है गेट नमबर 1 है 5 है 7 है और 10 है यहाँ से निकलेगी लाइन निकलेगी यह मानव स्रिंकला निकलेगी और विविन छेत्रों से प्रमुक सड़कों से होत प्रमुक यहाँ जानकारी और यहाँ पर जो मानव स्रिंकला में लोग रहेंगे उनको भी पूरी जानकारी दीगई और यहाँ पर जो मानव स्रिंकला बनेगी उसी से प्रमुक में अलग अलग जो मानव सिंख्ला है वो निकलेगी और विविन चत्रों में जाएगी। उन्बुलन बाल विवा उन्बुलन और शराबंदी के संबंद में अच्छा काड़ जिनों ने किया है। चल लही है और यहां का डिजाइन लगभग फाइनल हो चुका है। यहां जो अंदर प्रवेश करनी और बाहर निकलनी की विवस्ता रहेगी। और जो लोग इसमें पार्टिसपेट करेंगे लगभग उनकी भी सुची तयार की जा चुकी है। इसके अतरिक्त जो यहां पर सुरक्षा विवस्ता पूरे जिले में रहेगी मानव स्रिंकला की। उसकी भी तैयारी लगभग अंतीम चरन में है और उसका माइक्रो प्लान तैयार कर लिया गया है। पूरे जिले में लगभग 708 किलो मीटर में मानव स्रिंकला बनाई जाएगी। जिसमें मुख्य रूट में मुकामा से लेकर के कोईलवर तक में रूट बनाई जाएगा। जो की पटना में गांधी में दान होते हुए जाएगा। इसके तरिक कई सारे सब रूट भी बनाए जाएगे। इसमें कुल मिलाकर के लगभग 17-18 लाख लोग इसमें शामिल होने की अभी हम लोग ने आकलन किया है और इसके आधार पे तैयारी की जा रही है और इसका लो इतना ही चैनल को सबस्क्राइब करिये धन्यवाद।